आपके घर में तूलसी का पौधा, आपके घर में खुसियां आने के पहले कुछ सुब संकेत देता है, कैसे? आईए जानते हैं आज इन्ही बातों को बिस्तार से देखे वास्तु सास्त्र में जीवन में जो नकात्मक चीज़े है ना उसको हटाने के लिए तुलसी का पौधा लगाने की सला दी जाती है और तुलसी का पौधा लगाने का भी सही दिसा है जैसे कि सर्वोत्तम दिसा पूरव दिसा है पूरव उत्तर दिसा है क्योंकि सुर्य उदै होने की दिसा है और इस दिसा के स्वामी देपता इंद्र है अब दूसी तरफ अगर हम वास्तु की माने तो तुलसी घर में सुक सम्रिद्धी को बढ़ाने वाला पौधा है अगर आपके घर में वास्तु दोस है तो तुलसी अगर आप तुलसी का बगीचा कहने का मतलब आठ दस पौधे लगा दें गमले में लगा दें आप देखिए का आपका वास्तु दोस में घर में जो परिसानी है वो खत्म हो जाती है गुड और बेड साइन फ्रम तुलसी तो ऐसे में देखिए आपके उन्नती का मार्ग भी खोलता है तुलसी वास्तु कहता है घर में कुछ चीजें रखने से नकात्मक उर्जा कम हो जाती है इसलिए पेड पौधों को कहां रखना चाहिए इसका बहुत ध्यान दिया जाता है कई पौधे हैं जो घर के वास्तु को समाप्त कर देता है और इन्हीं पौधों में तुलसी का नाम आता है तो तुलसी का सही दिशा जहां से वो आपके जीवन में सुपता को बढ़ाएगा सबसे पहले यह जाने देखिए जैसे कि तुलसी का पौधा है उसको हमेशा ही घरांगन में छट पर आप लगा सकते हैं लेकिन भूल कर भी दक्षिन दिशा में तुलसी मत लगाईए तुलसी तुलसी का पौधा यह जीवन में खुशियों को बढ़ाता है उचे पौधे को घर के दक्षिन-पस्षिन दिसा में लगा सकते हैं लेकिन छोटे जो पौधे होते हैं ना उनको हमेशा ही पूरव या उत्तर दिसा में लगाना चाहिए अच्छे फल देते हैं अब जैसे दूद वाले पौधे होते हैं जिस पौधे के पत्ते तने तोड़ने से दूद निकलते हैं घर आंगन में भूल दरवाजा है जो बालकनी है उन जगा लगा सकते हैं लेकिन हमेशा ही लताओं को उपर चड़ती भी आपको वेवस्था करना चाहिए बांद बांद कर उपर आप चड़ाएं तो अच्छा है नीचे जाएगा तो फिर आपके जिवन में मुस्कले आएगी धन खर्चा बढ़ा तो तुलसी का पौधा जब आप घर में लगाते हैं तो पूजा पाठ भी करते होंगे जलर पीट करते होंगे साम में दिया जलाते होंगे लेकिन गलत दिसा में फिर लगा देते हैं तो घर में निगर्टिव अनरजी बढ़ जाती है तो तुलसी के पौधे से कुछ मानने घैंने पार तुल्सी का पॉधा है तो और घर के बाहर तुल्सी का पॉधा लगा से हमेशा ही घर में खुteil सीम्राद बिशां अगर आपके घर में हम खुद बखुद पॉधा हो गा है तो इसका मतलब है यह सुब होता है वह बास्तु दोस्त को भी दूर कर रख तूलसी का पौधा हुगा है तो इसका मतलब है लक्ष में आपके घर प्रवेश कर चुकी है जो पौधा घर के लिए सुभ होता है वो बास्तु दोस्त को भी दूर करता है ऐसा माना गया है हमेशा उत्तर पूरव दिसा में रखें में जब तूलसी सूख जाए तो उसको तुरंथ थोड़िये का जो तूलसी को आपको फेक देना है जल में प्रभाईद कर देना है तुधर में ये भी माना गया है अगर आपके घर के तुलसी के पौधे के पास दुर्वा घास उगाए बहुत सुम माना जाता है माना जाता है कि आपके घर में जल्द ही किसी ब्यक्ति का जॉब लगेगा या बैपसाय में बड़ा तरक्की होगा उनकी बुद्धी से सफलता प्राप्त होगा लेकिन याद रखिए दुर्वा घास का पौधा जो होता है वो च्छत पर नहीं होना चाहिए अगर च्छत पर लगा तुलसी है पौधा और वहां हो जाता है तो उसको आप नीचे ले आईए क्योंकि च्छत पर दुर्वा घास रहने से राहु एक्टिव हो जाएगा इसको आप तुरंत हड़ाने के वेवस्था करें लेकिन घर अंगन में अगर तुलसी के पास अपने आप उख जाए तो यह बहुत अच्छा सा इन माना जाता है तो तुलसी के पौधे को मालक्षमी का अबास माना गया है और तुलसी के पास सालीगराम भगवा बेकुंठ लोग की प्रापती होती है क्योंकि तुलसी मा को उधार करने वाला माना गया है इंसानों का उधार करने के लिए पृत्वी पर भेजा गया है तुलसी को बहुत सारी गुन होते है घर में लगाने से हमेशा पॉजिटीव एनरजी आता है और कुछ नियूमों का पालन भी आपको करना है इनका देखभाल करना है जादा जल नहीं देना चाहिए तूलसी में वड़ना तूलसी खराब हो जाएगी अब तूलसी का पौधा बहुत जल्दी बहुत जल्दी सोचने लगता है घर पड़िवार पर बिपत्ति आ सकती है यानि कि इसके पास बहुत पत्ते बिल्कुल भी ना तोड़े तूलसी के नीचे हर रोज साम के समय एक दिया जरूर जराएं अगर किसी कारण से तूलसी का पौधा सूख जाए तो फेकिये मत बलकि उनका जल प्रवाह कर दीजिए या मिट्टी में दबा दीजिए और तूलसी मांसे माफी मांगे पत्ति साम्ति हो सके क्योंकि आपके ऊपर आने वाली मुसीवत को तूलसी अपने उपर ले लेती है भूलकर भी गनेश जी को और भगवान सिव ơi को तूलसी का पत्ता र्पितमत कियेगा माना जाता है तुलसी का पौधा ऐसा पौधा है जो पहले ही बता देता है आपके घर परिवार पर मुसीबत आएगा या फिर आपके घर में खुसियाँ आएंगी अगर कोई गरह आपको सुप फल दे रहा है तो तुलसी का पधा उत्तर बढ़ता है यानि उत्तर दिसा की और पधे के टहनी पुस पुस अब आगे बढ़ते जाएंगे लेकिन बुद्ध के प्रभाव से पधे में फल फुल लगते हैं तुलसी का गमला रसुई की पास रखिएगा तो पारी बारी कलह समाप्थ हो जाते हैं पुरव दिसा की खिड्की के पास रखिएगा तो आपके बच्चे जिद्धी अगर हैं तो वो जिद्ध करना छोड़ देते हैं घर की कोई संतान अगर अपनी मर्यादा से बाहर है नियंदरन में नहीं है मन का करता है तो तूलसी जो है पूरत विसा में रखावा तूलसी के पौधे में से तीन पत्ते हर रोज किसी न किसी रूप में अपने बच्चें को खिलाएं उनका बेभार बढ़ियां हो जाएगा तूलसी के गमले पर हर सुक्रवार के दिन कच्चा दूद जल में डालकर थोड़ी सी मीठी बस्तू डालकर आप भोग लगाए नौकरी में उच्चा धिकारी की बजह से परेसानी हो तो आप तूलसी के सोलह बीज सफेद कपड़े में बांध कर आपके ऑफिस में जो भी ग जा लेते हैं जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कर सब्सक्राइब करें ज्यादा जानकारी के लिए आप हमारे वेबसाइट ग्रेंद्धर्मसमाग.com गूगल सब्सक्राइब करके आ सकते हैं वेबसाइट का लिंक आपको डिसकेशन में मिल जाएगा हरहर महादेब धन्य